मनीष कश्यप मामले में एक और एफआईआर, चार पुलिसकर्मियों को कर दिया गया सस्पेंड। नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं हरिराम बात करेंगे कि मनीष कश्यप को 22 सितंबर के पेशी के दौरान मीडिया कर्मी से बात करते हुए एक सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल हुआ, जिसको आधार बनाकर मनीष कश्यप पर एक और कार्रवाई क्या कर दिया गया। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मनीष कश्यप के बेऊर जेल से कोर्ट तक पहुंचने के साथ साथ चार पुलिस को सस्पेंड कर दिया गया है। मीडिया की रिपोर्ट की अगर बात करें तो एसएसपी रैंक के अधिकारी ने बताया कि जिस तरीके से मनीष कश्यप को बेऊर जेल से पेशी के दौरान ले गया कोर्ट और कोर्ट के बाहर जिस तरीके से मनीष कश्यप ने चिल्लाया और मीडिया से बात करते हुए कहा कि मैं चारा चोर का बेटा नहीं हूं और मैं ये बात कहूंगा तो मेरे ऊपर एक और एफआईआर और एक और केस हो जाएगा और मैं डरने वाला नहीं हूं क्योंकि मैं फौजी का बेटा हूं। इस तरीके से मनीष कश्यप जो है अपने ही बात करते हुए कोर्ट से बाहर यह कहा और ये भी कहा कि जेल में गांजा फूकते हैं, बीड़ी फूकते हैं और डबल स्टार वाले की काम है और हमारे सामने मुंह पर धुआं मारता है और हमें यह सब पसंद नहीं है और इसके कारण जो है इस पर सरकार कोई ध्यान नहीं दे रहा। और कहा एक बार फिर कि मैं चारा चोर का बेटा नहीं, मैं फौजी का बेटा हूँ। मेरे दादा जो है चीन में लड़े थे और हमारे पिताजी जो है पाकिस्तान के युद्ध में अभी भी बॉर्डर पर खड़ा है। इसको लेकर जो है वीडियो जिस तरीके से वायरल हुआ तो पटना के एसएसपी रैंक के अधिकारी ने इस वीडियो को आधार बनाकर मनीष कश्यप पर एक और मामला दर्ज हो चुका है। और ये कहाँ से आया है, मामला कैसे दर्ज हुआ, ये आप सभी को अनुमति ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि किस तरीके से मनीष कश्यप को ऊपर तक की यानी ऊपर रैंक की अधिकारी नहीं और ऊपर से आदेश आता है मनीष कश्यप पे एफ एक और एफआईआर डाल दो। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस तरीके से मनीष कश्यप पर बार-बार आरोप लगने के कारण ये है कि हाथ धोकर जिस तरीके से मनीष कश्यप अपने वीडियो में बोला और इस वीडियो के आधार को लेकर और आधार बनाकर एसएसपी रैंक के अधिकारी ने ये अनुमति दिया और चार पुलिसकर्मियों को सस्पेंड कर दिया। और इसको लेकर जिस तरीके से बेऊर जेल से अनुमति ये भी दिया गया और उनके जो जेलर हैं उनको एक लेटर लिख दिया गया और मनीष कश्यप के बारे में कि मनीष कश्यप को अब जब पेशी होगी बेऊर जेल से कोर्ट में तो वो खुद नहीं जाएंगे, आप जेल में ही रहो। और सोशल मीडिया यानी कि पेशी के दौरान जो है मनीष कश्यप को वीडियो कॉन्फ्रेंस से ही बात होगी और उधर से जज साहब पूछेंगे और जेल में से ही मनीष कश्यप उस चीज़ को और उस बात को जवाब देंगे कि किस तरीके से और क्या बोलना है जज साहब के सामने। और अब बेऊर जेल से वो नहीं जाएंगे और नहीं किसी मीडिया वाले से बात करेंगे मनीष कश्यप। बात ऊपर रैंक की आ गई तो मैं आपको बता दूं कि मीडिया से अब मिलना जुलना बंद, मनीष कश्यप का पूरा ही पूरा ख़त्म हो गया और जेल में ही रहो और आप जेल से ही वीडियो कॉन्फ्रेंस से जज साहब आपको सुनवाई करेगा और इस तरीके का भाषा का उपयोग नहीं करोगे। तो दोस्तों, मनीष कश्यप को लेकर एक बार फिर से एक और मामला दर्ज हो गया और मनीष कश्यप के एक वीडियो के कारण चार पुलिसकर्मियों का सस्पेंड कर दिया गया है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।